हेलो दोस्तों स्टॉक मार्केट एस टीवी के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज हम दो स्टॉक्स के बारे में बात करने वाले हैं और जानने वाले हैं कि उनमें कैसा मौका बन रहा है आप से सिर्फ इतना अनुरोध है कि आप वीडियो को कूरा देखें और अंत तक देखें तो आज का हमारा पहला स्टॉक मल्टी कमोडिटी उक्स्चेंज आफ इंडिया लिमिटेर है ये स्टॉक सोमबार 25 सितंबर 2023 को 1902 रुपए और 30 पैसे पर बंध हुआ है और तक्नीकी तोर पर ये स्टॉक स्टॉक होता हुआ भी नजर आ रहा है स्टॉक का 52 वीक हाई 1902 रुपए और 20 पैसे है और 52 वीक लो 1156 रुपए है स्टॉक ने हाल के दिनों में 1716 रुपए के आसपास सपोर्ट लेने के बाद अब अप मूव के इंडिकेशन दिखाना शुरू किया है अब जो इसका टारगट निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला रिजिस्टंस 1905 रुपए और 25 पैसे इसका दुसरा रिजिस्टंस 2024 रुपए और 85 पैसे और इसका तीसरा रिजिस्टंस 2091 रुपए और 45 पैसे अगर यह stock अपना up move continue रख पाता है तो आने वाले समय में यह stock इन levels को भी टच करते हुए नजर आ सकता है और अगर यह stock इस level से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा 1843 रुपए और 25 पैसे इसका दूसरा support होगा 1716 रुपए और 10 पैसे और इसका तीसरा support होगा 1637 रुपए और 40 पैसे इस stock में 1 या 2 परसंट या फिर first support पे stop loss रखके current level से थोड़ा उपर नीचे या तो फिर अपने analysis के हिसाब से entry बनाया जा सकता है तो आज का हमारा दूसरा stock आवास financiers limited है ये stock सोंबार 25 सितंबर 2023 को 1695 रुपए और 50 पैसे पर बंद हुआ है और तकनीकी तोर पर ये stock strong होता हुआ भी नजर आ रहा है stock का 52 week high 2270 रुपए है और 52 week low 1335 रुपए और 50 पैसे है stock ने हाल के दिनों में 1643 रुपए के आसपास support लेने के बाद अब up move के indication दिखाना शुरू किया है अब जो इसका target निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistance 1722 रुपए और 55 पैसे इसका दुसरा resistance 1807 रुपए और 55 पैसे और इसका तीसरा resistance 1924 रुपए अगर यह stock अपना up move continue रख पाता है तो आने वाले समय में यह stock इन levels को भी touch करते हुए नजर आ सकता है और अगर यह stock इस level से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा 1549 रुपए और 40 पैसे इसका दुसरा support होगा 1407 रुपए और 75 पैसे और इसका तीसरा support होगा 1335 रुपए और 35 पैसे इस stop में 1 या 2 परसंट या फिर first support पे stop loss रखके current level से थोड़ा उपर नीचे या तो फिर अपने analysis के हिसाब से entry बनाया जा सकता है दोस्तों यह video cable और cable educational purpose के लिए है इनमें कोई by sale या hold की सलहा नहीं है आपको व्यापार करने से पहले अपने वित्तिय सलाहकार से परामर्ष करने की सलाह दी जाती है वीडियो देखने के लिए धन्यवार दोस्तों हम मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में तब तब के लिए अलविदा